हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल पे स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं WDFC की लेटेस्ट अपडेट जो कि न्यू उमरगांव की होने वाली है। टोटल WDFC की बात करें तो 1506 किलोमीटर से 1397 किलोमीटर का रूट ऑपरेशनल कर दिया गया है। 11 मार्च 2024 को हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वडोदरा के न्यू मकरपुरा से लेकर के गुजरात के लास्ट स्टेशन न्यू उमरगांव तक की रूट को इनॉग्रेट कर दिया था। अभी न्यू उमरगांव से लेकर के पालघर के न्यू सफाले स्टेशन, जो कि 75 किलोमीटर की डिस्टेंस है, उसे भी ऑपरेशनल करना बाकी रह गया है। काफ़ी सारे ट्रायल किए गए हैं इस सेक्शन पे, डीजल लोकोमोटिव के साथ और इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव के साथ में भी। अभी न्यू मकरपुरा से लेकर के न्यू उमरगांव के स्टेशन के बीच में डीएफसी पे फ्रेट ट्रेन चलती है, जो कि उमरगांव स्टेशन के आगे संजान स्टेशन है, वहाँ से इंडियन रेलवे ट्रैक पे मर्ज हो जाती है। यह संजान रेलवे स्टेशन जहाँ पे इंडियन रेलवे के ट्रैक से डीएफसी का ट्रैक मर्ज होती है। और ये जो आप अलाइनमेंट देख रहे हैं वो है अदानी वेयर हाउस से सीधा न्यू उमरगांव स्टेशन की तरफ जाने के लिए एक और ट्रैक बनाया जा रहा है और उसके काम के लिए यहाँ पे एक ब्रिज भी बनाया जा रहा है। ब्रिज का पियरे का काम कंप्लीट कर लिया गया है। यहाँ पे ट्रैक डालने के लिए कोई लैंड एक्विजिशन का कोई दिक्कत ना हो, इसलिए पहले से ही यहाँ पे स्पेस छोड़ दिया गया है। डीएफसी में भी काफ़ी सारे जंक्शन स्टेशन बनाए गए हैं जो कि 80 से 100 किलोमीटर के डिस्टेंस में होने वाले हैं, जो कि इंडियन रेलवे ट्रैक को डीएफसी के ट्रैक से मर्ज करते हैं, उसे जंक्शन स्टेशन बोलते हैं डीएफसी में। डीएफसी की लूप लाइन भी काफ़ी लंबी बनाई गई है अगर कंपेयर करें इंडियन रेलवे से। इंडियन रेलवे की जो लूप लाइन होती है वो लगभग साढ़े सात सौ मीटर की होती है, जबकि डीएफसी की जो लूप लाइन है वो डेढ़ किलोमीटर की है। इससे काफ़ी लंबी फ्रेट ट्रेन चलाया जा सकेगा और उनके लूप में भी खड़ा कर दिया जा सकेगा। अगर जल्दी न्यू उमरगांव से सफाले स्टेशन तक की फ्रेट को ऑपरेशनल कर दिया जाता है तो इंडियन रेलवे का रूट पूरी तरीके से खाली हो जाएगा, जिससे पैसेंजर के लिए ट्रेन और बढ़ाई जा सकेगी और मेंटेनेंस का टाइम भी मिलेगा। बात करें WDFC और EDFC की तो WDFC में केवल 120 ट्रेनें डेली चलती हैं, जबकि EDFC में 200 ट्रेनें डेली चलती हैं, यानी एक घंटे में पाँच ट्रेन। दोनों की डेली कैपेसिटी की बात करें तो 240 ट्रेन डेली चलाई जा सकेंगी। ये संजान रेलवे स्टेशन से एक किलोमीटर पहले का वीडियो है और आप देख सकते हैं ये है डीएफसी की ट्रैक जहाँ पे अभी कॉन्कॉर कंटेनर खड़ी है और साथ में राइट साइड में इंडियन रेलवे ट्रैक भी है। और यहाँ से लगभग एक किलोमीटर आगे ही अदानी का वेयर हाउस है, वहाँ से आपको कंटेनर सीधा जेएनपीटी पोर्ट की ओर जाता है। यहाँ देख सकते हैं काफी सारी लाइन से फ्रेट ट्रेन खड़ी है क्लियरेंस ना मिलने की वजह से, जो कि यहाँ पे इंडियन रेलवे के ट्रैक पे जाने के लिए है। ये दो ट्रैक डीएफसी का है और राइट साइड वाला ये सीधा अदानी वेयर हाउस की तरफ चला जाता है।
और हाँ बता दूं, ये जो टावर देख रहे हैं ये भी कवच का ही है, ये डीएफसी के लिए स्पेशली बनाया गया है और इंडियन रेलवे का कवच इससे सेपरेट होगा। इस डायरेक्शन में सीधा ये ट्रैक मुंबई की तरफ चला जाएगा। डीएफसीसीआईएल ने नए डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर की डीपीआर रिपोर्ट भी रेलवे बोर्ड को सबमिट की है, जिसमें east coast corridor, east west corridor, north south corridor है। ये सभी कॉरिडोर लगभग 4300 किलोमीटर के होने वाले हैं, जिसमें 2 लाख करोड़ के खर्चे आएंगे। इस प्रोजेक्ट में जीका यानी जापान इंटरनेशनल कॉपरेशन एजेंसी ने भी इंटरेस्ट दिखाया है। अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।